तो बच्चों साइंस में ना मैजिक भरी पड़ी है ना, बहुत सारे मैजिक हैं। एक्चुअली मैजिक होता ही कुछ नहीं है, मैजिक आपका साइंस है और कुछ ट्रिक्स होती हैं, राइट। तो देखो आज मेरे पास में ये एक साइकिल का व्हील है जो कि रेंजर साइकिल से निकाल कर लेके आया हूँ मैं, ठीक है, आपके लिए। हम्म, साइंस समझते हैं इससे। देखो क्या हो रहा है, अगर मैं इस व्हील को ऐसे छोड़ देता हूँ, यहाँ से छोड़ दिया मैंने, तो व्हील क्या हो गया, नीचे ड्रॉप हो गया, राइट। क्यों हुआ है? क्योंकि देखो यहाँ पे ऐसे मैंने पकड़ रखा है, तो ये जो रस्सी हो गई, रोप हो गई आपकी, रोप से इसमें टेंशन लग रही है ना, फोर्स लग रही है, लेकिन और ये इसका एक तरह से एक्सिस बन जाता है, ये रोप यहाँ से एक्सिस बन जाता है और फोर इसका जो सेंटर ऑफ मास वो यहाँ पर है, तो ये नीचे झुक जाता है, राइट। इसको समझेंगे तो ये। लेकिन अगर मैं इसको रोटेट करके छोड़ता हूँ, देखो ऐसे, ये देखो, ये रोटेट किया और छोड़ दिया, राइट। क्या हो रहा है अब? अब ये नीचे नहीं गिर रहा। अब तुम्हें एक चीज़ और ऑब्जर्व करनी है, नीचे क्यों नहीं गिर रहा? क्योंकि इसका भी रीजन समझते हैं, चलो ठीक है। हाँ, एक चीज़ और देखो, यहाँ पर ये इस तरह से घूम रहा है, साथ में स्पिन तो कर ही रहा है, सा-, इसके साथ में ये कैसे घूम रहा है, साथ में एक स्पिन और चल रही है, एक रोटेशन और चल रहा है, इस तरीके से चल रहा है ना। हाँ देखो, ऑब्जर्व करो ध्यान से, देखो ये ऐसे है, ठीक है। अगर मैं अभी क्या करता हूँ, ये मैंने इसको रोक देता हूँ मैं, ठीक है, रोक दिया मैंने इसको। अगर मैं इसको अपोजिट डायरेक्शन में देखो, जब मैंने ऐसे घुमाया था इसको तो स्पिन ऐसे कर रहा था, कैसे, ये इस तरीके से स्पिन कर रहा था, ठीक है। अगर मैं इसको वापस ऐसे इस डायरेक्शन में रोटेट करता हूँ, क्या होगा, ये देखो अभी अब क्या हो रहा है, देखो अब ये उल्टा रोटेट किया मैंने ना, अब इसकी डायरेक्शन जो स्पिन की डायरेक्शन है वो भी चेंज हो गई आपकी। अब ये इस तरीके से स्पिन कर रहा है, ऐसे ऐसे कर रहा है ना, समझ में आया क्यों हो रहा है? दो क्वेश्चन है, एक तो कि हम इसको रोटेट करते हैं तो ये गिरता क्यों नहीं है, पहली बात, पहला नंबर क्वेश्चन है ना, ठीक है। दूसरा कि अगर हम इसको ये साथ में इस तरीके से रोटेट क्यों कर रहा है, इस डायरेक्शन में कोई फोर्स लगाया नहीं हमने, कोई टॉर्क नहीं है, कुछ नहीं है ना, लेकिन ये रोटेट कर रहा है। और अगर हम इसकी स्पिन की डायरेक्शन, रोटेशन की डायरेक्शन अगर चेंज कर देते हैं, अभी देखो इसकी डायरेक्शन अगर चेंज कर देते हैं हम, तो क्या होगा, डायरेक्शन इसकी ये वाले रोटेशन की स्पिन की डायरेक्शन चेंज हो जाएगी। ऐसा क्यों हो रहा है, देखो अब हम इसको समझते हैं। जैसे ये रोटेट कर रहा है तो इसका जो Angular Momentum है, देखो यहाँ पे रोटेशन है ना, इस तरीके से रोटेशन है, कौन सा है, ऐसे रोटेशन है, तो इसका जो Angular Momentum है अभी देखो यहाँ पे हो गई। तो Angular Momentum की जो डायरेक्शन आती है हम राइट हैंड थंब रूल से निकालते हैं। अगर रोटेशन इस तरह से है तो हम क्या करेंगे, इसको अपनी जो फिंगर्स है राइट हैंड की उनको कर्ल करेंगे ऐसे, राइट। और ये हमारा तो थंब है ये हमारा Angular Momentum की डायरेक्शन देता है, राइट। तो अभी देखो ऐसे कर रहे हैं, ऐसे हो रही रोटेट, तो ये हमारी Angular Momentum की डायरेक्शन बनती है ऐसे, ये ऐसे, मतलब बाहर की तरफ, इस तरफ से इस तरफ बनती है डायरेक्शन। जो रस्सी है ना, हाँ रोप है, उस, उस दिशा में मतलब वो डायरेक्शन बनती है Angular Momentum की, ठीक है। अगर हम इसको उल्टा घुमाते हैं तो डायरेक्शन आपकी Angular Momentum की ये बनती है। अगर हम ऐसे इसको रोटेट किया ऐसे तो ये बनती है, ठीक है। तो अब क्या होता है कि बाहर से, क्योंकि इस डायरेक्शन में एक बार हमने टॉर्क लगा के छोड़ दिया, इसको फोर्स लगाया, टॉर्क डेवलप हुआ और वो छोड़ दिया हमने, ये टॉर्क हुआ, ये हमारा एफ लगेगा, फोर्स लगा रहे हैं हम इसमें, और ये R, R cross F force लग गया, टॉर्क लग गया मतलब, ठीक है। हाँ, तो ये एक बार टॉर्क लगा दिया, इसके बाद में कोई टॉर्क इसमें इस डायरेक्शन में कोई टॉर्क काम नहीं कर रहा, तो क्या होगा, इसका Angular Momentum जो है वो क्या रहेगा, कंजर्व रहेगा। क्यों, न्यूटन सेकंड लॉ के हिसाब से, राइट। समझ में आई बात? हाँ। अब क्या हो रहा है देखो, तो कंजर्व रहेगा तो क्या रहेगा, इसकी डायरेक्शन ये है तो इसकी डायरेक्शन चेंज होगी नहीं, मतलब इस एक्सिस के रिस्पेक्ट में ही Angular Momentum की डायरेक्शन कौन सी है, एक्सिस के रिस्पेक्ट में है ये वाली, ठीक है, ऐसे, तो ये चेंज होगी नहीं। क्यों, क्योंकि कोई टॉर्क नहीं है, एक्सटर्नल टॉर्क है, तो इस एक्सिस के रिस्पेक्ट में ये रोटेट होता रहेगा। अगर तुम्हें लगता है कि हाँ सर ऐसे करें तो देखो मैं इस अगर हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में इसको रोटेट करूँ तो कुछ नहीं होगा, ये ऐसे रहेगा, देखो ऐसे रोटेट कर रहा है। अगर हम इसको किसी एंगल पे भी रोटेट कर दें ना तो भी ये उसी एंगल पे रोटेट करता रहेगा। क्यों, क्योंकि Angular Momentum कंजर्व रहता है, ठीक है। हाँ, अब दूसरा फिनोमिना समझते हैं कि ये वाली स्पिनिंग क्यों होती है। देखो अब क्या हो रहा है कि जैसे हम इसको ऐसे रोटेट करते हैं ये वाले डायरेक्शन में, ठीक है, तो क्या हो रहा है, हमारे जो Angular Momentum की डायरेक्शन ये वाली बाहर की तरफ आती है, ठीक है, समझ में आई बात। अब लेकिन ये जो एक्सिस हो गया तो यहाँ पे तो टॉर्क है नहीं इसके, मतलब इस डायरेक्शन में जब रोटेट करो उस डायरेक्शन में, लेकिन यहाँ पर देखो ऐसे मैंने इसको होल्ड किया हुआ है तो क्या होगा, यहाँ से इसका एमजी नीचे की तरफ लग रहा है, समझे बात, एमजी नीचे की तरफ काम कर रहा है और ये हमारा टॉर्क बन रहा है। ये देखो यहाँ पे ये एक्सिस है, यहाँ से हम कर्ल करेंगे, एमजी को नीचे की तरफ है तो ये, और ये हमारा टॉर्क की डायरेक्शन आ गई। अब ये देखो यहाँ पे इस कंडीशन में ये टॉर्क की डायरेक्शन है ये वाली, और यहाँ पे ये स्पिन ऐसे कर रहा है, ऐसे स्पिन कर रहा है, ये आपकी Angular Momentum की डायरेक्शन आ गई, ठीक है। और ये जब जैसे ये होती है तो ये आपका इस डायरेक्शन में स्पिन करने लगता है, ऐसे ऐसे, मतलब जो Angular Momentum की डायरेक्शन है वो टॉर्क की डायरेक्शन को फॉलो करती है, समझ गए। हाँ देखो एक बार वापस ध्यान दे लो, मैं क्या कह रहा हूँ, अगर मैं ऐसे रोटेट करता हूँ इसको तो ये Angular Momentum की डायरेक्शन है, और टॉर्क की डायरेक्शन कौन सी आई, एमजी की वजह से टॉर्क की डायरेक्शन कौन सी आई, ये वाली डायरेक्शन आई, ठीक है। अच्छा इसमें एक चीज़ और डिस्कस कर लेते हैं कि हमारा जो इसमें टेंशन रहेगी, किसमें, इसमें रस्सी में जो टेंशन रहेगी वो किसके इक्वल होगी, वो mg के इक्वल ही होगी, इसलिए फोर्स बैलेंस हो जाता है, ठीक है। हाँ, ये चीज़ ध्यान रखना, क्या कह रहा हूँ मैं, फोर्स बैलेंस हो जाता है, इसलिए नीचे नहीं गिरता है, राइट, ओके, ठीक है। तो अब ये देखना, मैंने कहा था अभी कि Angular Momentum डायरेक्शन इसके एक्सिस के रिस्पेक्ट में है, टॉर्क की डायरेक्शन mg के कारण जो टॉर्क बन रहा है उसकी डायरेक्शन कौन सी है, ये वाली है, ठीक है। तो ये रोटेट किस डायरेक्शन में होना चाहिए, टॉर्क को फॉलो करना। Angular Momentum जो आपके Angular Momentum की डायरेक्शन है ये टॉर्क को फॉलो करती है, देखना अभी देखना, ओके जस्ट वन सेकेंड। अब देखो ध्यान से देखना, ये मैंने टॉर्क दिया, स्पिन दिया है ना, ये देखो Angular Momentum की डायरेक्शन कहाँ पर है, वो नीचे यहाँ पे। टॉर्क की डायरेक्शन कौन सी है, ये इसके साथ में रोटेट कर रहे हैं टॉर्क, है ना, टॉर्क है, हाँ। तो Angular Momentum टॉर्क को फॉलो कर रहा है, क्या कर रहा है, टॉर्क को फॉलो कर रहा है, ठीक है। हाँ, अगर स्पिन की डायरेक्शन चेंज कर देते हैं तो टॉर्क की डायरेक्शन चेंज हो जाती है, फिर Angular Momentum आपका टॉर्क को फॉलो करता है इसकी स्पिन की डायरेक्शन, क्योंकि स्पिन की ये रोटेशन की डायरेक्शन चेंज कर दी हमने, ऐसे कर दी अब, ठीक है। तो टॉर्क की डायरेक्शन ये हो जाती है इस तरह से, और ये ऐसे रोटेट करने लगता है इस तरह से, उल्टी दिशा में स्पिन करने लगता है। अच्छा, इसी को जायरोस्कोपिक इफेक्ट कहते हैं। जायरो, जायरोस्कोप सुना है? नहीं, ओके, मैं बता देता हूँ कि जायरोस्कोपिक इफेक्ट में क्या होता है कि हमारा जो ये स्पिनिंग, प्रिसीशन मूवमेंट कहते हैं इसको, ये स्पिनिंग हो गई व्हील का रोटेशन, और जो ये वाला मूवमेंट है इसका, इसको बोलते हैं प्रिसीशन, ठीक है। जायरोस्कोपिक इफेक्ट भी बोलते हैं इसको, क्योंकि ये एक टॉर्क अलग से प्रोड्यूस हो रहा है जो इसको रोटेट करता है। क्या करता है, रोटेट करता है। अच्छा, ये सेम चीज़ किसमें हुई थी, फर्स्ट वर्ल्ड वार के टाइम पे बहुत सारे जो फाइटर जेट्स थे उनमें ऐसे आगे क्या एक क्या जेट इंजन लगता है जिसमें क्या था कि एक आपका फैन था जो रोटेट करता था ना, रोटर था मतलब रोटेट करता था है, और जेट मतलब ये सामने जा रहा है जेट, ये रोटर है उसका, ठीक है। अब क्या करता है, सपोज कि ये वाली डायरेक्शन में वो रोटेट कर रहा है, तो अब क्या होता था कि पता ही नहीं चलता कि बहुत सारे जो फाइटर जेट थे वो क्रैश हो गए। किस वजह से क्रैश हो गए, मतलब ट्रेनिंग के दौरान और उसके बाद में फिर वार के दौरान क्रैश हो गए। किस वजह से, बिना गोली लगे, बिना कुछ भी हुए क्रैश हो चुके थे। रीजन क्या था, रीजन ये जायरोस्कोपिक इफेक्ट था जो उस टाइम पे इंजीनियर्स को समझ में नहीं आया था, समझा नहीं था, जिसको ठीक से एनालाइज नहीं किया था इसके इफेक्ट को। समझ में आ रही बात, कैसे होता था, देखो ये रोटेट कर रहा है, सपोज ये रोटर है आपका और ऐसे ऐसे रोटेट कर रहा है ये, ठीक है। तो अब ये रोटेट कर रहा है तो इसका Angular Momentum कहाँ पे हो गया, इसको ऐसे रोटेट करो बाहर की तरफ हो गया है ना, ये डायरेक्शन होगी Angular Momentum की, ठीक है। अब क्या करता कि जो फाइटर जेट को सपोज इस तरफ टर्न करने की कोशिश कर रहा है, कौन, पायलट इस तरफ टर्न करने की कोशिश कर रहा है, तो जैसे इस तरफ टॉर्क मतलब क्या लगा, इस तरफ फोर्स लगाया उसने, है ना, तो जैसे इस तरफ फोर्स लगाया तो टॉर्क जो ये वाला टॉर्क हुआ जायरोस्कोपिक टॉर्क, इसकी डायरेक्शन अपवर्ड हो गई, तो ये इजी वे में अपवर्ड ऊपर की तरफ ऐसे होके रोटेट हो रहा है, उसकी डायरेक्शन चेंज हो रही है, ठीक है। लेकिन अगर वो स्पिन इस तरह से चल रहा है ना, इस तरह से स्पिन चल रहा है किसका, रोटर का, और अगर किसने, पायलट ने इधर मोड़ने की कोशिश की, इसको ये डायरेक्शन देने, देने की कोशिश की, तो क्या हुआ, स्पिन इस तरफ चल रहा है, ठीक है, स्पिन इस तरफ हो रहा है, तो इसका मतलब क्या हो गया, Angular Momentum की डायरेक्शन ये वाली है। अब जो टॉर्क लगाया उसने क्या किया, टॉर्क ऐसे लगा दिया, राइट, इस तरफ है ना, हाँ, तो कर्ल कैसे करेगी उंगली हमारी, ऐसे करेगी, टॉर्क की डायरेक्शन कौन सी आई, नीचे की तरफ आ गई, तो क्या हो गया, नीचे की तरफ आ रही है और इधर मुड़ रहा है, तो उसकी डायरेक्शन ऐसे नीचे बन जाती है, टॉर्क उसको नीचे रोटेट करता है, ऐसे रोटेट करेगा टॉर्क, राइट। और आपका जो फाइटर जेट है वो डाइव कर जाता है सीधा, पायलट को समझ में आता उससे पहले क्रैश। क्यों? क्योंकि बहुत नीची हाइट पे उस टाइम पे एरोप्लेन आपको क्या करता है, फ्लाई करना पड़ता था। समझ में आई बात? तो बहुत सारे एरोप्लेन ऐसे क्रैश हुए थे फर्स्ट वर्ल्ड वार में।